आज हम आपको Maa Arnya Devi के बारे में बताने जा रहे हैं। Maa Arnya Devi का मंदिर शहर के शीश महल चौक पर स्थित है। यह शहर की अधिष्ठात्री सिद्धपीठ देवी मानी जाती है। बताया जाता है कि प्राचीन काल में सिर्फ आदिशक्ति की प्रतिमा थी। इस मंदिर के चारों ओर वन था। पांडवों ने वनवास के दौरान आरा में ठहरे थे, तभी बकासुर राक्षस का वध किया था। पांडवों ने आदिशक्ति की पूजा अर्चना कर आगे की ओर प्रस्थान किया था। मां ने युधिष्ठिर को स्वप्न में संकेत दिया कि वह आरण्य देवी की प्रतिमा स्थापित करे। तब धर्मराज युधिष्ठिर ने एक Maa Arnya Devi की प्रतिमा स्थापित किया था। कहा जाता है कि भगवान श्री राम लक्ष्मण जब बक्सर से जनकपुर धनुष यज्ञ के लिए जा रहे थे तो आरण्य देवी की पूजा अर्चना करके ही गए थे। किंवदंती है कि द्वापर युग में इस स्थान पर राजा मयूरध्वज राज करते थे। इनके शासनकाल में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के साथ यहाँ आए थे। श्री कृष्ण ने राजा के दान की परीक्षा लेते हुए भोजन के लिए राजा से उसके पुत्र के दाहिने अंग का मांस मांगा। जब राजा और रानी मांस के लिए अपने पुत्र को आरा लकड़ी चीरने का औजार से चीरने लगे तो देवी प्रकट होकर उनको दर्शन दी थी। इस मंदिर में स्थापित बड़ी प्रतिमा को जहां सरस्वती का रूप माना जाता है, वहीं छोटी प्रतिमा को महालक्ष्मी का रूप माना जाता है। Maa Arnya Devi के दर्शन से कई मनोकामनाएं पूरी होती हैं। आरा शहर, जिसका नामकरण भी इसी Maa Arnya Devi के नाम पर हुआ। Maa Arnya Devi मंदिर, जहां भक्तों की मांगी गई हर मुराद पूरी हो जाती है। मां के दर्शन के लिए नवरात्र और चैत्र नवरात्र में इसकी महत्ता और बढ़ जाती है, जहां की देश ही नहीं विदेशों से भी भक्त Maa Arnya Devi से कुछ न कुछ मांगने के लिए आते हैं। Maa Arnya Devi जरूर उनकी मुराद पूरी करती है। जो भी श्रद्धा से माता से आशीर्वाद मांगता है वह पूरा हो जाता है।
देखिए, ये मंदिर तो बहुत पहले से है, माँ का बहुत शक्ति है, माने कंट्रोलर है आरा के माँ। हम लोग आते हैं तो जो मनोकामना मांगते हैं माँ पूरा करती है, हम बराबर आते हैं।
कोई मन्नत पूरा हुआ है आपका?
हाँ, अभी तो फिलहाल में पूरा हुआ, मेरा बेटा का 5 साल हुआ शादी किया हुआ, कोई बच्चा नहीं था, या 5 लगने वाला है। तो कोई बोला, गुरु बहना बोली कि जाइए वहाँ माँ के चरण से फूल लाइए या भभूत लाइए, हम ला करके दिए। 1 महीना के या 2 महीना के अंदर में बच्चा पूरा हुआ।
वैसे तो इस जिले में अनेक देवी माता के मंदिर हैं, इस माता के अलग ही पहचान है। राजा मौर्यध्वज ने श्री कृष्ण की मांग भी नहीं ठुकराई थी। कुदवंती है कि द्वापर युग में यहाँ पर मौर्यध्वज नाम के राजा राज करते थे और वे बड़े ही प्रतापी राजा थे, जिसकी ख्याति काफी दूर दूर तक फैली हुई थी। तभी एक दिन भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के साथ ब्राह्मण का रूप लेकर यहाँ पहुंचे। इस महादानी राजा की परीक्षा ली। भगवान कृष्ण ने अपने भोजन में राजा के लड़के की दाहिने अंग का मांस खाने को मांगा।
लकड़ी चीरने वाली औजार से बीचों बीच चीर कर अपने हाथ से, साथ ही उन्होंने एक और शर्त रखी थी, आरा चलाते हुए आंख से आंसू भी नहीं आनी चाहिए, नहीं तो हम भोजन ग्रहण नहीं करेंगे। जब महादानी मौर्य ध्वज अपनी पत्नी के साथ आरा से अपने ही बेटे को ब्राह्मण का सत्कार करने के लिए चीरने लगे तो उस समय Maa Arnya Devi ने प्रकट होकर उस राजा को दर्शन दिया था। उस वक्त के बाद से यहाँ बलि नहीं दी जाती है। स्थानीय लोग हर रोज माथा टेकने आते हैं। यहाँ सालों भर भक्तों की भीड़ लगी रहती है। नवरात्र में इसकी महत्ता काफी बढ़ जाती है। इस Maa Arnya Devi की पूजा सुबह से ही होने लगती है। शाम को महाआरती होती है। आरा शहर के स्थानीय लोग आरण्य देवी मंदिर में आकर हर रोज पूजा अर्चना करते हैं। बड़ी मठिया का राम मंदिर, शहर में बुढ़वा महादेव, पतालेश्वर मंदिर, रमना मैदान का महावीर मंदिर, सिद्धनाथ मंदिर प्रमुख है। Maa Arnya Devi के पुजारी संजय बाबा व मनोज बाबा ने बताया कि इस मां की खासियत यह है, जो भी Maa Arnya Devi का दर्शन करता है उसकी मनोकामनाएं अवश्य पूरी होती हैं। मां यश कृति वैभव प्रदान करती हैं, भक्तों का दुख हर लेती हैं। भक्त जिस भाव से मां से आशीर्वाद मांगते हैं, मां उसी भाव से उनकी मनोकामनाएं भी पूरी करती हैं। आरा से रितेश चौरसिया व कुमार गौरव के साथ निकी की रिपोर्ट।
जी जी, भारतवर्ष के आप अपने 51 शक्तिपीठ है। उन 51 शक्तिपीठों में माता सती का यहाँ पावन आरण्य भूमि पर बायां नितंब गिरा था माता सती का, जिस कारण से जो आप ये दो प्रतिमा माँ का देख रहे हैं, जो पहली छोटी प्रतिमा है ये त्रेता युग तक छोटी प्रतिमा ही थी, सिंगल प्रतिमा थी, और उनको आदिशक्ति नाम सब लोग जानते हैं आज भी, और वो सती का स्वरूप मानी जाती है।
हल्का सा नीचे के।
जो 51 शक्तिपीठ 51 जगहों पे जो माता सती का 51 अंग गिरा है, उसमें बायां नितंब यानी कि बायां जंग इस पावन आरण्य भूमि पर गिरा है। इस कारण जी किन्हीं कारणों से इसका अभी विधि व्यवस्था नहीं सुधरा है, माँ की कृपा।
मतलब ये भी शक्तिपीठ है,
और त्रेता युग तक माता सती का ये जो सिंगल प्रतिमा, छोटी प्रतिमा देख रहे हैं, त्रेता युग तक ये सिंगल प्रतिमा ही थी। द्वापर में जब राम यहाँ अज्ञातवास के लिए आए, पांडव यहाँ अज्ञातवास के लिए आए, तब रात्रि में विश्राम किए। रात्रि में यहाँ विश्राम किए। माता जो आदिशक्ति हैं, उन्होंने महाराज धर्मराज को, पांडव के बड़े भाई को स्वप्न के माध्यम से बताया कि हमारी एक यहाँ बहन का स्थापना कराया जाए, क्योंकि उस काल में ये घनघोर जंगल था और जंगल में कोई था नहीं। माँ सिंगल प्रतिमा था माँ का, तो धर्मराज युधिष्ठिर के द्वारा Maa Arnya Devi का स्थापना कराया गया। माँ का बहुत कृपा है। माँ का दर्शन करने के लिए भारतवर्ष के सभी लोग आते हैं, विदेशों से भी पर्यटक यहाँ पे आते हैं। आपके आरा शहर का नाम जो पड़ा, ये माँ के दरबार में ही माँ के परम भक्त मोरध्वज नाम के जो राजा थे, ये माँ के परम भक्त थे जी, यहीं के राजा थे।
यहीं के राजा थे।
जैसे जैसे काल बीतता गया, उस काल में एक काल ऐसा समय आया कि मोरध्वज का ये किला था। एक समय था कि मोरध्वज नाम का जो राजा थे वो किला की देवी थी और उस टाइम उनकी वो ये आदिशक्ति माँ ये उनकी कुल देवी हुई जिस काल में जी उनकी कुल देवी बनी।
कुल देवी बनी। हाँ
और उसी समय में कृष्ण भगवान और अर्जुन जी उनकी दान की परीक्षा लेने के लिए कृष्ण जी पंडित जी का रूप और अर्जुन जी को बाघ बनाकर यहाँ पे मोरध्वज नाम के जो राजा थे उनके पुत्र के मांस का मांग किया गया। उसके पुत्र के उनके पुत्र पे आरा चला। उसी आरा के चल हमारे शहर का जो वर्तमान में शहर का जो नाम हमारा आरा है, इसके पीछे भी प्राचीन कथा है। माँ के जो परम भक्त थे मोरध्वज नाम के जो राजा थे, उनकी परीक्षा लेने के लिए कृष्ण भगवान और अर्जुन जी यहाँ ब्राह्मण और बाघ का रूप धारण कर आए और उनसे ताजे मांस का मांग किया लोग। तो पति पत्नी के द्वारा उनके पुत्र पर आरा चला। तत्पश्चात उनको मांस बना के खिलाया गया बाघ को। पति पत्नी लोग दुखी थे, तो राजा रानी गांव की प्रजा भी परेशान थी, सब लोग दुखी थे। खाने के भोजन के पश्चात जब पंडित जी बोले कि थोड़ा जल लाया जाए, तो पूर्व में बहुत सारी चमत्कारी शक्तियां होती थी, परमात्मा की कृपा के क्या बखान किया जाए। तो उन्होंने कहा कि मोरध्वज तुम अपने पुत्र के द्वारा जल मंगवाओ, हमको जल पीना है। तो मोरध्वज बोले कि अब जल कहाँ से मंगाया जाए, आप तो पुत्र को बनाकर खा गए, आपका बाघ खा गया। तो बोले कि तुम आवाज तो लगाओ। इसके पश्चात जब मोरध्वज अपने पुत्र को आवाज लगाए तो उधर से हंसते खेलते जल लेकर आया और पंडित जी को दिया और बाघ को भी दिया गया। और इसी पे कहानी एक हमारे यहाँ आरा के लोकगीत में भोजपुरी के महानायक थे भिखारी ठाकुर, उन्होंने एक गीत भी गाया है, उसको लोग दूसरे नजरिए से लेते हैं। एक गीत है, आरा हिले बलिया हिले छपरा हिलेला। इसका महत्व है आरा हिले जब पति और पत्नी, जब राजा और रानी मोरध्वज का जब पुत्र पे आरा चल रहा है तो उसको बोल रहे हैं कि आरा हिले बलिया हिले, रानी का जो काट रही है तो उनका कान का बाली हिल रहा है। और जो छपरा हिलने का बात कहा गया है, इसमें छपरा का तात्पर्य यह है कि उस समय जो प्रजा थी उनकी वो सब शोकाकुल हो गई थी, रोती बिलखती स्थिति में थी। इसलिए इस गाने का भाव था कि आरा हिले बलिया हिले छपरा हिलेला, लचके जब कमरिए सारी दुनिया हिलेला। इसको आज के आधुनिक युग में इसको समझ नहीं पाते हैं लोग, इसलिए हमको ये बात बताना पड़ा।
ठीक है, नाम बता दीजिए।
जी, पहले के लोग गायक जो होते थे उनके गीत का कुछ संदेश हुआ करता था। हमारा शुभ नाम मनोज कुमार पांडे, मनोज बाबा हुआ। यहाँ आरण्य देवी मंदिर के महंत जी हैं।